तियार जिन दिन लोगों के पास एक gaming console है चाहे कोई भी console हो PlayStation Xbox तो ये वीडियो आप लोगों के लिए है पूरी वीडियो देखना क्योंकि इस वीडियो में आपको ऐसी 5 चीजे बताने वालो हूँ जो आपको अपने gaming console के साथ नहीं करनी चाहिए अगर आप चाहते हो कि उनकी life जो है वो जादा रहे ताकि लंबे समय तक आप अपने gaming console में games खेल के मजे कर सको तो ये प्लीज इस वीडियो को पूरी देखना हो ये पांच के पांच जो मैं point बता रहा हूँ बहुत जादा important है वरना आपका console खराब हो सकता है और एक चीज और बता दूँ कि जब आप ये वीडियो देख रहे होंगे मैं एजिप्ट के लिए निकल चुका हूँगा अगले 10-11 दिनों के लिए तो अगर आपको लाइव अपडेट देखनी है मेरी एजिप्ट के ट्रिप की तो आप मेरे इंस्टाग्राम पर आ सकते हैं यूजरने में आप देख सकते हैं स्क्रीन पर दे रखा है ये खेंडो है अपर देख के दिवार के साथ भी चिपका के लगा देते हैं और पीछे जो फैंज की जगा आध कर दो कि आई कि आप कभी भी दिवार के साथ लगा के मत रखो या किसी ड्रोर में ना रखो यह जैसे काफी लोग करते हैं कि अपने गेमिंग कॉन्सोल को उसको बंद कर देते एयर निकलने का सवाल ही नुठता हम पर अब काफी लोग यह भी कहेंगे कि अन्मोल भाई हमारा टेबल चोटा मैंने काफी एक्सप्लेइन कर रहा है डीटेल में उसमें तो जो सेकिंड पॉइंट है इस वीडियो का वो काफी लोग यह गलती दोराते हैं बार बार तो लोग करते हैं गेम खेलने के बाद अपने कॉन्सोल से सारी वायर्स वायर्स निखाल के पूरा पैक करके कहीं पर र निकाल के रख रहे हो तो कोई नहीं लेकिन आप रोज खेलते हो सुबा खेलते हो फिर निकाल के फिर शाम को लगाते हो तो यह चीज़ गलत है आपको एक जगह पे सैट रखना चाहिए अपना कॉन्सोल ताकि आप वायर्स बार बार निकालो ना और छेड़ चार ना करो ज करते हैं इंवर्टर भी कहना ठीक नहीं होगा यूपीएस आपके लिए सही रहेगा क्योंकि होता कि अगर आप एक गेम खेल रहे हो तो लाइट जाती है आपके जटके से जो कॉन्सोल हो बंद हो जाता है तो यह कॉन्सोल के लिए आपके अच्छी बात नहीं है आपको यह थोड़ा सा ध्यान देना चाहिए अगर आपके घर में यूपीएस टेकनोलोजी वाला इंवर्टर है मतलब कि लाइट जाने पर जटका नहीं मारता इंवर्टर तो आप इंवर्टर के थ्रू भी आप अपने गेमिंग कॉन्सोल को यूज कर सकते हो वरना आपको एक अलग स खराब हो सकते है अगर बार बार बंद होगा डिरेक्ली तो आपको प्रोपर तरीके से अपने कॉन्सोल को रिमोर्ट कंट्रोलर से ही बंद करना चाहिए तब ही आपको कॉन्सोल की जो लाइफ है वो जादा चलेगी नौर्थ पॉइंट है गेम डिस्क को लेकर तो कभी भी आपको अपने प्लेश्टेशन या फिर किसी भी कॉन्सोल को खाली नहीं चोड़ना चाहिए यानि कि जब भी आप उसको बंद करके छोड़ कर जाओ चाहिए कितने भी दिन के लिए उसके अंदर एक डिस्क जरूर होनी चाहिए ऐसा क्यों क्योंकि अंदर डिस्ट पार्ट इसको बखालाए मैं तो यह कभी भी मत करना ना ही गेमिंग कोन्सोल के नीचे कोई कपडा होना चाहिए हां लेकिन यह जिज़रूर ध्यान रखना जैसी आप गेम को बंद करके जाओंगे मतलब आप यूस नहीं कर रहे हो अपने कॉन्सोल को तो उसके उपर एक कपड़ा दख देना ताकि जो dust particles है वो अंदर ना गुसे आपके console के लेकिन यूज करते वक्त बिल्कुल भी कपड़ा ना ही उपर ना ही नीचे रखना क्योंकि इसमें भी heating problem आ जाती है और air ventilation का भी पंगा हो जाता है तो मैं पहले देखता था जो gaming cafe वाले होते थे वो अपने console के उपर दखके रखते थे कपड़े को खेलते वक्त भी तो यह चीज बिल्कुल भी नहीं करनी चाहिए चाहे आप घर पे खेल रहे हो चाहे आपका कोई gaming पार्लर है लेकिन अगर आप नहीं खेल रहे हो उस console से तो आप फिर जरूर धक्के रखो ताकि dust particles अंदर ना गुसे यह थे यार आज की वीडियो के पांच पॉइंट जो आपको अपने gaming console के साथ नहीं करने चाहिए अगर आपको वीडियो पसंद लाइते वीडियो को like share जरूर कर देना नए हो चैनल पर subscribe करके bell icon जरूर दबा देना वरना फाइधा नियार कुछ भी subscribe करने का अगर notification ही नहीं आएग है एजिप्ट में घूम रहा हूं मैं आजाओ मेरी श्टोरीज देखने के लिए बागी मैं मिलता हूं आप से इस तरकेक और exciting वीडियो में tell them goodbye and as always तीक है रास्तों पर नहीं पढ़ना तीक है बाइए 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 बाइए